हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। पिनेकल की जो किताबें हैं एसएससी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें सब्जेक्ट वाइज दिया है और टॉपिक वाइज दिया है। तो पहले सब्जेक्ट वाइज में हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री का डिस्कस कर रहे हैं, और भी सब्जेक्ट स्टार्ट है, लेकिन इसमें इस वीडियो में बात करेंगे एंशिएंट हिस्ट्री का। एंशिएंट हिस्ट्री का सारा टॉपिक कंप्लीट है, जो लास्ट टॉपिक बचा हुआ है वो मिसलेनियस के कुछ क्वेश्चन है। मिसलेनियस में कुछ क्वेश्चन है वो हम डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद एंशिएंट हिस्ट्री आपका हंड्रेड परसेंट कवर हो जाएगा। उसके बाद जो हम और भी टॉपिक जो शुरू किए हैं उसको कवर करने का कोशिश करेंगे। तो चलिए, स्वागत है आप लोग का। और आपको कोई डाउट है, डाउट हो, कुछ भी डाउट हो तो आपको इस नंबर पे मैसेज करना है, nine five eight two zero six two four eight five. Even को कोर्स से रिलेटेड भी मैसेज करना है तो इस पे ही मैसेज कर सकते हो। चलिए शुरू करते हैं फिर। ये सब तो हम डिस्कस करते हैं। 158 नंबर क्वेश्चन से मिसलेनियस क्वेश्चन। पहला फर्स्ट क्वेश्चन है, dash was a important port city. याद रखिए पोर्ट सिटी की बात कर रहे हैं ऑफ एंशिएंट इंडिया। मैं आपको सीधा सीधा बता दूं, कुछ ऑप्शन अपने आप हट जाएगा। ये है अंग। अंग, अंग का जो कैपिटल हुआ करता था चंपा। अंग आपको महाजनपद पता है, और अंग जो महाजनपद है उसका कैपिटल था चंपा। और अंग जनपद बिहार स्टेट में, बिहार कभी भी पोर्ट सिटी हो सकता है नहीं। उसके बाद अची छत्र, ये यूपी में पड़ता है, पड़ता था। एक्चुअली जो पांचाल, पांचाल किंगडम हुआ करता था ना, महाभारत का पांचाल किंगडम, वहाँ पे एक किंगडम था, ये एक शहर था ऐसा बोल सकते हैं। श्रावस्ती भी हमें को, आपको पता है कहाँ पे, ये कौशल किंगडम में है, कौशल किंगडम में। और कौशल किंगडम भी कहाँ पे, महाजनपद का पार्ट है, ये भी यूपी में है। और एक और चीज, बुद्धा सबसे ज्यादा अपना समय आफ्टर एनलाइटनमेंट कहाँ पे बिताए, कौशल किंगडम में, ये बात याद रखिएगा। कौशल किंगडम की कैपिटल कौन थी, श्रावस्ती। तो ये तीनों बिहार यूपी में भाई, तो कभी भी पोर्ट सिटी हो नहीं सकता। तो ताम्रलिप्ति पोर्ट सिटी है और ये वेस्ट बंगाल में है, मतलब एंशिएंट पोर्ट सिटी है। और किस किंगडम का, सुहमा किंगडम, ये भी याद रखिए, सुहमा किंगडम ज्यादा हमको याद रखने हैं। किस शोर पे है, बे ऑफ बंगाल शोर पे है। सेकंड क्वेश्चन है, Which of the following was a fishing colony that was used as a port of trading with Romans and Greco-Roman in ancient India? ये शहर है अरिका मेरू, याद रखिए अरिका मेरू शहर है। अरिका मेरू ये कहाँ पे है हम सबको पता है, पौंडीचेरी, नहीं भी पता है याद रखिए पौंडीचेरी।
और ये चोला पोर्ट हुआ करता था, चोला पोर्ट भी हुआ करता था, याद रखिएगा। उसके बाद लोथल तो हमें पता है, लोथल गुजरात का पोर्ट सिटी है और इंडस वैली सिविलाइजेशन का साइट है, ये भी बात याद रखिएगा। और ये कहाँ पे लोकेटेड है? एक रिवर है भोगावा रिवर, वहाँ पे लोकेटेड है, उसके किनारे भोगावा रिवर। और वो भोगावा रिवर क्या है? एक्चुअली ये साबरमती रिवर का ट्रिब्यूटरी है, साबरमती। क्लियर। और नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, चलिए आगे है the Mesopotamian wrote on tablet, the Mesopotamia wrote on tablet, ये किस चीज़ का बना होता था? ये क्ले टेबलेट पे लिखे थे, लिखते थे, टैबलेट जो लिखने वाला होता था स्लेट टाइप का, वहाँ पे लिखा जाता था। और एक और चीज़ याद रखना, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का कंटेम्प्ररी सोसाइटी था। तो आप सिंपल पूछ सकता है मेसोपोटामिया ये जगह कहाँ पे है? ये दो जगह के बीच, दो रिवर के बीच में है। एक है यूफ्रेटस, यूफ्रेटस रिवर और दूसरा रिवर है टिग्रिस रिवर, इन दोनों के बीच में है। यानी ये पर्टिकुलर अभी वाला जो जगह बोले वो इराक का जगह, जगह मेसोपोटामिया ऐसा बोला जा सकता है। तो बहुत सारे अलग-अलग, अ, समय में अलग-अलग सिविलाइजेशन यहाँ पे रही और ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का कंटेम्प्रेरी बोला जाता है क्योंकि दोनों के बीच ट्रेड व्रेड बहुत होता था। इसमें पूछ रहा है कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है, कौन सा यहाँ पे ट्रू पूछ रहा है, तो ध्यान से पढ़ो। Man and women are expected to marry within the same gotra, नहीं भाई ये ही तो नहीं करना होता है, सेम कास्ट में करना है, सेम गोत्रा में नहीं करना होता है शादी। और ब्राह्मणिकल प्रैक्टिस से बताती है कि अगर सेम गोत्रा मतलब सिंपल वो सेम डिसेंडेंट से आते हैं, तो ये बात एकदम सही है। जो ऋषि मुनि थे उसके डिसेंडेंट माने जाते हैं, सेम आदमी के डिसेंडेंट माने जाते हैं, तो ये आपस में कैसे कर सकते हैं, ऐसा बोला जाता है। Uh, people belonging to same gotra was regarded as a descendant of the person after whom the gotra was named, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। आगे भी देख लेते हैं। Women retain their father's gotra after marriage, नहीं, फादर के गोत्र को गिव अप करना होता है, हस्बैंड के गोत्र को एक्सेप्ट uh, करना होता है वुमेन को, तो ये गलत स्टेटमेंट है। उसके बाद each gotra was named as a famous king after, नहीं भाई फेमस किंग नहीं, ऋषि मुनि, तो B, only B is a correct statement.
क्वेश्चन है, who among the following was a contributor to the subject of medicine in ancient India. मैंने दोबारा पढ़ दिया। और चिकित्सा के विषय में ये हम सबको पता है चरक साहब, ठीक है। और इनके बारे में इनकी एक चरक संहिता लिखी हुई है, वो याद रखिएगा। और आयुर्वेदा का प्रैक्टिस वगैरह सब इन्हीं से रिलेटेड है, क्लियर। तो चरक ये मतलब एंशिएंट इंडिया में आप बोल सकते हो इनको कि मेडिसिन से रिलेटेड सबसे बड़े यो, योगदान करता थे। उसके अलावा ये क्या थे, कौन किन किन के कोर्ट में थे, जो कनिष्क हमने पढ़ा है, कनिष्क कुषाण वंश का, जिसने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कराया था, कनिष्क के कोर्ट में ये कोर्ट फिजिशियन थे, याद रखिए कनिष्क के कोर्ट में कोर्ट फिजिशियन थे। उसके अलावा बाकी लोगों के बारे में भी हम थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। पहला हर्षवर्धन। हर्षवर्धन के बारे में बताया जाता है कि वर्धन डायनेस्टी के लास्ट एम्पायर थे, प्रभाकर वर्धन के बेटे थे, और इनको टाइटल मिला था। टाइटल का नाम था शकल शकल उत्तर पथ नथा, ठीक है ना, या हम बोल सकते हैं सकल उत्तर पथनाथ, यानी उत्तर के पूरे पथ, पूरे एरिया के ये इनको बोला बोला जाता है नाथ। नाथ मतलब हीरो यानी किंग। उसके अलावा इनकी बायोग्राफी है जिसका नाम है हर्ष चरिता। हर्ष चरिता मतलब डीड्स ऑफ हर्ष, हर्ष का कर्म। ये किसने लिखा है? ये बाण भट्ट ने लिखा है, बाण भट्ट। हर्षचरिता खुद किताब लिखते थे कई सारे, और ये भी संस्कृत में लिखे। ये भी जो बाणभट्ट ने लिखी है हर्षचरिता, वो भी संस्कृत में। बाणभट्ट उसमें सिर्फ हर्षचरिता के बारे में नहीं लिखते हैं, ऐसा बोला जाता है कि कुछ पार्ट्स हर्ष के बारे में, कुछ पार्ट्स बाणभट्ट अपने बारे में भी लिखे सेम किताब में, बाणभट्ट में। अब बाणभट्ट ने किसमें, हर्षचरिता में। उसके अलावा हर्षचरिता, हर्ष ने कुछ और किताब लिखी अपनी, एक का नाम है नागनंद, याद रख लो सब, लिख लो, नागनंद, रत्नावली, रत्नावली, और उसके बाद है प्रियदर्शिका, प्रियदर्शिका, ठीक है। ये सब आप ध्यान रख लेना, मैं बहुत एक्स्ट्रा चीज नहीं बता रहा हूँ, लेकिन ऐसा बता रहा हूँ कि जिससे क्वेश्चन आ सकते हैं। पाणिनि का हम हमको पता है संस्कृत ग्रामर, संस्कृत ग्रामर जिसका नाम है अष्टा अष्टादयी, अष्टादयी हो गया, इतना याद रख सकते हो, बाकी इम्पोर्टेंट नहीं है। चलिए, Who among the following was ancient Indian mathematician, astronomer, या आप इनको फिलोसफर भी कह सकते हैं, ये है वराह मिहिर, याद रखिए वराह मिहिर। इवन इवन आप आ, इनके बारे में आर्यभट्ट, आर्यभट्ट, इवन आर्यभट्ट मैथमेटिशियन थे, वो भी थे, लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा हुआ क्योंकि यहाँ पे मैथमेटिशियन, एस्ट्रोनॉमर, फिलोसफर सबके बारे में पूछा, तो यहाँ पे होगा वराह मिहिर, याद रखिएगा। इनके बारे में थोड़ा और चीज़ हम कर लेते हैं। जन्म हुआ था उज्जैन में और इन्होंने ही पहली बार बताया था कि जो मून में और अर्थ में थोड़ा बहुत चमक है, वो चमक उसके अपने लाइट के कारण नहीं जबकि सनलाइट के कारण है। इन ये नवरत्न थे, किनके नवरत्न थे? नाइन जेम्स थे, one of the nine gems थे। किसके? एक किंग थे, मालवा के किंग, किंग का नाम था यशोवर्धन विक्रमादित्य, यशोवर्धन विक्रमादित्य, विक्रमादित्य उनके, अ, उनके कोर्ट में थे। इनकी एक चीज बहुत फेमस है, किताब या बोल सकते हैं इनकी ट्रीटीज बहुत फेमस है, जिनका नाम है पंच सिद्धांतिका, पंच सिद्धांतिका, सिद्धांतिका। और एक और है, इन्होंने ब्रह्म संहिता भी लिखा था, ब्रह्म संहिता, ब्रह्म संहिता। और उसके अलावा ट्रिगोनोमेट्री फॉर्मूला भी इन्होंने लिखा था, ट्रिगोनोमेट्री फॉर्मूला याद रखिएगा। उसके बाद नागार्जुन तो आपको पता है बुद्धिस्ट फिलोसफर थे नागार्जुन। उसके अलावा बाणभट्टा ये संस्कृत पोएट राइटर थे, और अमल नंदा ये आर्कोलॉजिस्ट थे और ऑथर थे। Ancient Indian manuscripts were usually written on palm leaf, ठीक है ना, और bark of a dash tree, या तो पाम के पत्तों पे लिखा जाता था या एक ट्री है उसके बार्क मतलब छिलके पे लिखा जाता था। ये जो छिलका है वो किस हिमालय के किस पेड़ से निकाला जाता था? हिमालय में उगने वाले डैश पेड़ की छाल पे लिखी जाती थी। ये बिर्च या भूर्ज बोला जाता था इसको, याद रखना है। इस और ये हिमालय पे ग्रो करता है, याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which place had a water harvesting system channeling the flood water of Ganga river, ताकि मतलब कि वाटर, अ, मतलब कि अच्छे से सिस्टम था ताकि गंगा रिवर के वाटर को फ्लड से बचाया जा सके। ये कौन था? श्री गावेरा श्रृंगवेरापुर, श्रृंगवेरापुर, श्रृंगवेरापुर याद रख सकते हो, श्रृंगवेरापुर में। अब देखो इन सब जगहों से भी गंगा की रिवर, इवन कानपुर से भी गंगा की रिवर गुजरती है, लेकिन आंसर है D. With reference to early Indian history, who among the following was a famous field of medicine? नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत डिटेल में बता चुके हैं अभी।
Gautamiputra, Gautamiputra Satakarni was a greatest ruler of dash empire. ये काफी इंपॉर्टेंट और आसान क्वेश्चन है। सातवाहन, गौतमीपुत्र सतकर्णी उनके माँ का नाम है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which state of India was ruled by Ningthouja dynasty? Ningthouja dynasty किस शहर में, मतलब किस देश में निंगथौजा डायनेस्टी के राजा राज करते थे, ये बताना है आपको। निंगथौजा डायनेस्टी मणिपुर में राज करती थी, मणिपुर में। देखो कुछ और मैं ऐसा बताता हूँ, जैसे चोग्याल आपसे पूछेगा, चोग्याल ये है सिक्किम में। कुछ और जो जिसके बारे में हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा नहीं दिया है लेकिन पूछ देता है। उसके अलावा शरभा पुरिया ये डायनेस्टी छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ उड़ीसा में। उसके बाद है कालाचूरी, कालाचूरी ऑफ रतनपुरा, ये भी छत्तीसगढ़ में। कालाचूरी भी पूछा जाए, कालाचूरी ऑफ रतनपुरा ये भी छत्तीसगढ़ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The cave of Elephanta are predominantly dedicated to which of the following deities? ये बहुत आसान क्वेश्चन है, लॉर्ड शिवा, एलिफेंटा केव में। और एक और चीज आपको पता है, ये किसने बनाया था? राष्ट्रकूट डायनेस्टी ने, राष्ट्रकूट डायनेस्टी ने। और एक चीज और पता है, इसको यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में, यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूड किया गया in 1987, UNESCO world heritage site. ये मुंबई, मुंबई के पास है, मुंबई हार्बर से काफ़ी नज़दीक है। एलिफेंटा आइलैंड है यहाँ पे, उसी पे है ये। किस भगवान से? भगवान Shiv. In which of the following temples will you find gopuram? Gopuram देखो किस टेम्पल पे आपको गोपुराम मिलेगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। सबसे आपको पता होना चाहिए गोपुरा, गोपुरम ये किस टाइप ऑफ टेम्पल का पार्ट है। ये द्रविड़ा स्टाइल, क्योंकि तीन स्टाइल होता है ना, सबसे पहले द्रविड़ा स्टाइल और उसके अलावा होता है द्रविड़ा स्टाइल, नागरा स्टाइल, नागरा स्टाइल ये नदर्न इंडिया, और एक वेसरा स्टाइल ये है मिक्स, दोनों का मिक्स जो आप बोल सकते हो सेंट्रल इंडिया में दोनों के बीच में मनाया जाता है। अब आप देखो जो आप ये जो टेम्पल है ना, आपको भले ही लगेगा कि यार दक्षिणेश्वर ये भी दक्षिण में है, क्योंकि ये दो ऑप्शन को आप एलिमिनेट कर दोगे। चलो अमृतसर वाले को एलिमिनेट कर देते, इनको एलिमिनेट कर देते हैं, ठीक है, राजस्थान का है, ये है पंजाब का, लेकिन फिर भी लेकिन ये दक्षिणेश्वर वेस्ट बंगाल में मिलता है। तो इस ऑप्शन अगर इतना पता होता तो आप सिंपल ए पे पहुंच जाते। यह सेवा टेम्पल चिदम्बरम।
और ये एक्चुअली चोला डायनेस्टी के द्वारा बनाया गया, शिव भगवान के है, तमिलनाडु में है, ये बात याद रखिए, द्रविड़िया है, द्रविड़न स्टाइल है। उसके बाद उसके अलावा थोड़ा बहुत और कर लेते हैं, जैसे मान लो ये है दिलवारा टेम्पल। दिलवारा टेम्पल कहाँ पे है? माउंट आबू में है। और ये माउंट आबू में ये, ये मतलब किस पे है? अरावली, अरावली आपने देखा है, अरावली माउंटेन उस पे है। किसने बनाए? ये भीम शाह ने बनाया, भीम शाह ने बनाया, ठीक है। और ये ग्रुप ऑफ, ये एक्चुअली जैन टेम्पल है, याद रखिए जैन टेम्पल है, ठीक है ना। और बहुत सारे, क्योंकि यहाँ पे आपको मेटल स्टैचू मिलता है पहले तीर्थंकर का, जिनका नाम है ऋषभ देव, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, और आदिनाथ, ऋषभ देव या आदिनाथ, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है। सिरोही डिस्ट्रिक्ट में है दिलवारा टेम्पल। गोल्डन टेम्पल तो हमको पता है पंजाब में है, अमृतसर में है। और सिख को बहुत ज़्यादा ये सिख धर्म से रिलेटेड है। और गोल्डन टेम्पल में को बनाया किसके द्वारा गया है? यहाँ पे टेम्पल तो छोड़ो, यहाँ पे एक मैन मेड पूल है, मैन मेड पूल है, किसके द्वारा बनाया गया? फोर्थ सिख गुरु जी के द्वारा, जिनका नाम है गुरु रामदास, ठीक है। चलो, और जो दक्षिणेश्वर वाला है कोलकाता में, याद रखिएगा। और ये किन माता, माता काली से रिलेटेड है, माता काली से रिलेटेड, और रानी रसमोनी ने बनाया है इसको। मैसूर प्लेस, मैसूर प्लेस किसका रेसिडेंस था? ये था वोदेयार डायनेस्टी का रेसिडेंस प्लेस था, ये भी बात याद रखिएगा। वोदेयार डायनेस्टी जो राज करती थी, इसको एक अंबा विलास भी बोला जाता था, और मतलब one of the magnificent palace बोला जाता है इसको। और ये हम सबको पता है दो मेन राजा हुआ करते थे इसके, हैदर अली और उसके बाद टीपू सुल्तान। और जो लड़ाई लड़ी थी आपको पता है, श्रीरंगपट्टनम वाला ट्रीटी भी आपको याद होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है, पत्ता चित्र, पत्ता पे चित्र, पटचित्र इसको बोला जाता है। Form is dedicated to which lord in Hindu mythology. ये सब ऐसे क्वेश्चन है ना, इतने बार रिपीट होते हैं ना कि आपको क्या बताऊं। ये जो लॉर्ड जगन्नाथ से रिलेटेड है, लॉर्ड जगन्नाथ याद रखिए, क्लोथ पे बनाया जाता है और बहुत कुछ लिखा जाता है इस पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the sun temple of Orissa was build in twelfth century AD by which of the following emperor. जो उड़ीसा का जो सन टेम्पल है किसके द्वारा बनाया गया? ये नरसिंह देव वन के द्वारा बनाया गया, नरसिंह देव वन के द्वारा बनाया गया है, कोई दिक्कत नहीं। और ये जो ईस्टर्न गंग डायनेस्टी था ना, उसके ये पावरफुल रूलर थे, ये बात ध्यान रख सकते हो। Which of the following work on statecraft written by Krishna Dev Rai? Statecraft Krishna Dev Rai के द्वारा लिखा गया है, इसका नाम है अमुक्त माल्यद। अमुक्त माल्यद कृष्णदेव राय के द्वारा ही लिखा गया है। ये तेलुगु का इपिक पोयम है, याद रखिए। कृष्णदेव राय विजयनगर एम्पायर के हैं। किस डायनेस्टी के थे? तीन डायनेस्टी मेन है, संगमा, अलुवा, तुलुवा और एक है अरावदु। एक ये तुलुवा डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, तुलुवा डायनेस्टी। और आपको पता है विजयनगर एम्पायर जो डिस्ट्रॉय हुआ तालीकोटा की लड़ाई में, जब सारा सुल्तान मिल गए अकेले विजयनगर के खिलाफ। Who among the following wrote the basic text on Vaisheshika philosophy? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वैशेषिका फिलोसफी किसने लिखी थी? कन्नड़ ने लिखी थी, कन्नड़, ठीक है ना। वैशेषिका फिलोसफी कन्नड़। बाकी आपको थोड़ा बहुत इन इन फिलोसफी के बारे में थोड़ा पता ही होगा, वो याद रख लीजिएगा। चलिए, जो छः है ना, षष्ठ दर्शन, उसके बारे में। द मान्यामती और Gopichandra is a part of which of the following literary work. ये जो दो चीज है, कौन कौन? माया मैं मैन मैन्यामती क्या है, मैनामती और गोपीचंद, ये कहानी निम्नलिखित में से किनकी साहित्य कृति का हिस्सा है? नाथ लिटरेचर, चंदी मंगल काव्य और मनस मंगल काव्य और संस्कृत एपिक्स। ये किसका है ये बताना है आपको। ये है नाथ लिटरेचर का पार्ट है, याद रखिएगा, नाथ लिटरेचर का पार्ट है। चलिए, Who who among the following established the Rashtrakuta kingdom? Who among the following established the Rashtrakuta kingdom? Rashtrakuta kingdom को का फाउंडेशन स्टोन किसने रखा था? दंती दुर्गा ने रखा था। दंती दुर्गा ने, याद रखिए, दंती दुर्गा या इसको दंती बर्मन भी बोलते हैं। और एक्चुअली राष्ट्रकूटा के बारे में बोला जाता है कि ये फ्यूडेटरीज थे किसके? वेस्टर्न चालुक्य जो था ना, बतापी वाले, उसके। और मैखेरा जो कर्नाटका में है वहां पे राज करते थे दंती दुर्गा, याद रखिएगा। Which of the following books are written by Panini? ये हम सबको पता है।
Gautamiputra Satakarni was a Satavahana ruler. देखो कैसे रिपीट हो रहा है डायरेक्टली। यशो विग्रह, महीचंद्र और Chandradeva was a first three ruler of which dynasty? ये गहड़देव डायनेस्टी के थे, ये एक्चुअली फाउंडर थे उसी डायनेस्टी के फाउंडर, ठीक है ना, यूपी में था ये डायनेस्टी। चलो, who founded Vikramshila University and revived Nalanda University? Nalanda University को रिवाइव किया, इसका फाउंडेशन किसने रखा था? कुमार गुप्त ने। नालंदा यूनिवर्सिटी को बनाया धर्मपाल ने और विक्रमशिला को, और नालंदा को 200 गांव दिए, यह है Dharmapala. Who among the following is not a ruler of Kushan dynasty? Kushan dynasty के इसमें कौन से रूलर नहीं थे? नाहपाना, वासुदेव, वशिष्का, हुविष्क। ये जो नाहपाना थे वो दूसरे रूलर थे, दूसरे जगह के रूलर थे, मतलब देखो, और ये एक वेस्टर्न छपात्रा था ना, छत्रा, ये उनके जो इंडो सीथियंस वाले थे उनके डिसेंडेंट थे और वहाँ पे रूल करते थे, इंडो वेस्टर्न ऑफ इंडिया। ये जो तीनों है ये कुषाण डायनेस्टी से रिलेटेड है। चलो आगे डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Chalukya dynasty was a major kingdom of dash part of India. Chalukya dynasty southern India में राज करते थे, खासकर कर्नाटका वाले एरिया में। Identify the Indian state which is known as Pragjyotisha. Pragjyotisha के रूप में जाना जाता था, किस स्टेट को इस नाम से जाना जाता है एपिक पीरियड में? यह है आसाम। आसाम को हम प्रयाग ज्योतिषपुर बोला जाता है, एस्ट्रोनॉमी के लिए बहुत फेमस था। बाद में इसका नाम हो जाता है कामरूप, कामरूप याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following caves the painting name Padmapani Bodhisattva. Padmapani Bodhisattva ये कहाँ पे फाउंडेशन रखा है? अजंता का केव नंबर वन में, अजंता का केव नंबर वन में, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है, Bhaskara Varman of Varman dynasty ruled in dash region. जो भास्कर वर्मन थे, भास्कर वर्मन, वर्मन डायनेस्टी के, ये कहाँ पे रूल करते थे? ये कामरूप में रूल करते थे, कामरूप रीजन में रूल करते थे। और इनके बारे में लिखा कौन है? जून जुआंग जांग ने लिखा है, एक चाइनीज बुद्धिस्ट जुआंग जांग।
Who among the following was associated with Vaisesika? ये देखो कितना बार रिपीट हो रहा है। उदयगिरी और खांदागिरी केव, उदयगिरी और खांदागिरी केव ये कहाँ पे सिचुएटेड है? उड़ीसा, याद रखिएगा। उदयगिरी और खांदागिरी के भुवनेश्वर में है, उड़ीसा में, याद रखिए, बहुत पुराना है। कथा सरित सागर, कथा सरित सागर किसने लिखी है? सोमदेव ने लिखी है, याद रखिए सोमदेव ने लिखी है Katha Sarit Sagar. Who was a founder of Pala dynasty? Who was a founder of Pala dynasty के फाउंडर कौन थे? गोपाल थे और बिहार और बंगाल में इनका साम्राज्य था, इन्हीं से आए धर्मपाल। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलाथुंडू, वालुवनाद और Thekkumkur was ancient small time kingdom in which small time kingdom, कुछ ही समय के लिए किंगडम रहे थे। ये किस कहाँ का है? केरला का। नाम से आप काफ़ी ज़्यादा गेस कर सकते हो तो कि ये और ये तो नहीं होगा, फिर आप दो ऑप्शन में गेस कर देना। विक्रम एरा, विक्रम एरा कब से स्टार्ट हुआ? देखो दो एरा बहुत फेमस है, विक्रम, विक्रम संवत और एक है शक संवत, याद रखिए शक संवत। 57 या 58 बीसी में है, और अगर आपको शक पूछा जाए तो ये है 78 एडी, याद रखिएगा शक संवत के बारे में। Jagaura rock edicts, Jagaura road rock edicts कहाँ पे है? उड़ीसा में है। तोलका पियार एक फेमस एंशिएंट ग्रामेरियन है, किस लैंग्वेज में? तोलका पियार एक फेमस ग्रामेरियन है, किस लैंग्वेज में, ये आपको बताना है। ये तमिल लैंग्वेज में था और ये तमिल ग्रामर है एक्चुअली, याद रखिएगा। और भी कई है, आपको कुछ आ, मैं बताता हूँ कुछ बुक और उसके राइटर जो सदर्न इंडिया से रिलेटेड है। उसके अलावा एक थे तोलकापियम, तोलकापियर ने लिखा, तोलकापियार ने लिखा था। उसके बाद है मुरु गथु पदाई, ये किसने लिखा था? नकीरर ने, नकीरर। उसके बाद अकाना नूरू, ये किसने लिखा था? रुद्र शर्मन ने। उसके अलावा है मुदु रई कांजी, ये किसने लिखा है? मंगुरी, मंगुरी मुरुदम ने। ये तीन चार है, आप लिख लेना। As per ancient Indian philosophy the Purushartha was a four aim of life. इसमें कौन इंक्लूड नहीं है? काम, मोक्ष, अर्थ, यश नहीं है उसमें, याद रखिएगा। Which of the following temple was build by Rashtrakuta dynasty? कौन सा टेम्पल इसमें राष्ट्रकूटा डायनेस्टी ने बनाया था? देखो कैलाश टेम्पल, कहाँ पे कैलाश टेम्पल? एलोरा केव में कैलाश टेम्पल है। और उसने बनाया किसने? बनाया था कृष्ण वन ने। याद रख, मैंने ऐसे ऐसे याद रखा है क्योंकि, अ, कैलाश और कृष्ण के के से है, आप याद रख सकते हो। और दोनों भगवान के नाम है क्योंकि कैलाश पर्वत पे आपको पता है कौन भी, अ, हमारे भगवान शिव विराजमान रहते हैं, और कृष्ण वन ये भी भगवान के नाम पे ही उन्होंने अपना नाम रखा है, तो इसलिए आप याद रखना थोड़ा सा रिलेटिवली आसान हो जाता है। और क्या आपको पता है दंती दुर्गा ने स्टार्ट किया था इस डायनेस्टी को, और इतना याद रख सकते हो। हु रोट द बुक, ये भाई रिपीट हो रहा है ना। In the context of Hindu mythology which of the following option is not among the ten avatar of Lord Vishnu? Lord Vishnu में के अवतार में कौन ही नहीं है? दस अवतार तो है उन पे, लेकिन उसमें गरुड़ अवतार नहीं है कोई। मैं बताता हूँ एक बार अवतार। पहले अवतार है मत्स्य अवतार, फिर कूर्मा अवतार, वराह अवतार, नरसिम्हा अवतार, वामन अवतार। ये सब सतयुग में आए थे। ये सब कौन से युग में थे? सतयुग में। पहले पांच अवतार सतयुग में, मत्स्य, कूर्मा, वराह, नरसिंह, वामन। उसके बाद त्रेता युग में दो है, परशुराम और राम, परशुराम और राम। उसके बाद द्वापर युग में कौन है? कृष्णा। कलयुग में भी दो है, वाल, बलराम और कल्कि। ठीक है, ये सबसे लास्ट अवतार कौन है? कल्कि अवतार। Which dynasty has developed the Gandhara school of art in ancient India? ये थे आ, कुषाण डायनेस्टी। इवन आपको पूछा जाए कि जो मगध वाला स्टाइल है ना, उसको भी कु-, कुषाण ने ही विकसित किया था, दोनों को कुषाण ने ही विकसित किया था।
चलो नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है इस पर्टिकुलर वीडियो का। वराह मिहिर के द्वारा जो किताब लिखी गई थी इसमें से कौन सी किताब है ये? एक चीज मैं आपको बताऊं, जब मैं आपको वराह मिहिर जी के बारे में बताया था तो ये क्वेश्चन मैंने बता दिया था, वृहद संहिता। तो आप देख रहे हो ऐसे भी क्वेश्चन फंस सकते हैं कि मैं एक क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट बताया उससे क्वेश्चन बन गए। तो इसीलिए वीडियो को देखना ज़्यादा ज़रूरी है। आप फास्ट फॉरवर्ड करके सुन लीजिए, लेकिन इवन मैं बुक से कराऊंगा तो उससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो बताऊंगा ही, नॉर्मल बात है, लॉजिकल भी है, ठीक है, नहीं तो कोई बुक से क्यों ना कर ले। इस नंबर पे आप मैसेज करना, बहुत सारे Course हैं हमारे पास, आप कोई भी Course आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। ये मैं आपको दिखाता हूँ कौन कौन से से Course हैं, ये हमारे कोर्सेस चल रहे हैं, ठीक है। आप इसमें से कोई जो Ghatna Chakra का purvavlokan वाला है वो भी ले सकते हो, NCERT, Lucent या ऑब्जेक्टिव वाला किताब, SSC BSSC का Course, ठीक है ना, BPSC UPPSC के प्रीलिम्स का Course, crown जी के पूरा आपको कवर करवा रहे हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में मात्र 399 में। तो ये सब प्राइस बहुत कम है, आप आराम से परचेज कर लेना। कोई भी डाउट हो प्लीज़ पहले इस नंबर पर मैसेज करना। डेमो वीडियो आप प्लीज़ ले लेना पहले, उसके बाद सेटिस्फाई होके ही लेना। जो आप बोलोगे सर इस पर्टिकुलर चैप्टर का मुझे डेमो वीडियो चाहिए, पहले मैं दे दूंगा डेमो वीडियो, 2 3 4 आराम से देख लो, उसके बाद ही लेना, लेकिन पहले देख लो, लेकिन मैसेज ज़रूर करना कोई भी डाउट हो तो। मिलते हैं फिर, thank you, thank you so much.